नमस्कार दोस्तों, इनकी आयु 42 इयर्स प्लस 5 मंथ की हो चुकी है। अब ये गल्फ में जॉब कर रहे हैं, sarkari job है, और इनका सवाल है पुलिस केस तो नहीं होगा, कभी जेल तो नहीं होगी। राहु रेखा है, अभी आपको कोई बहुत बड़ी राहु रेखा ने नहीं काटा हुआ है, छोटी सी राहु रेखा है। एक बड़ी राहु रेखा है वो थोड़े साल में है। गल्फ में रहोगे तो राहु रेखा का प्रॉब्लम आपको सामना एग्रेसिवली करना पड़ेगा। बहुत ज़्यादा असर देती है राहु रेखा, बहुत ज़्यादा। लंबी कोई जेल ऐसी दिख नहीं रही है, ना कोई ऐसा पुलिस केस मुझे दिख रहा है। फिर भी मैं अगर कोई ऑफशूट को काटने वाली रेखा होगी तो मैं आपको रिक्वेस्ट भी करता था, पर आपके पास जो लोकेशन था या जो जितनी स्पष्टता चाहिए थी वैसा आप फोटो कॉम्प्रोमाइज़ करने को लगाया था आपने। फिर भी आपके भविष्य बताने में इतनी भी कोई प्रॉब्लम नहीं आ रही है, तो आप चिंता मत करिए कि आपका कोई भविष्य मैं गलत बताऊंगा। हाँ, पुलिस केस जब कोई ऑफशूट को मध्य से काटती है रेखा तब होता है। बाकी लंबी जेल आपके हाथ में कभी नहीं लिखी हुई है, तो चिंता मत करिए। राहु रेखा अति परेशान करती, अति परेशान, गल्फ और अफ्रीका में तो अति परेशान करती है, और आपके हाथ में राहु रेखा है भी है। विदेश से धन प्राप्ति के योग भी आपके हाथ में है। आप अपने लेवल पर निर्णय लीजिए, या तो देश बदलिए, क्योंकि आगे भी राहु रेखा आने वाली है, वो आपको परेशानी में डालेगी। और एक तो बहुत बड़ी राहु रेखा है, वो तो आपको गल्फ में पागल बना देगी इस हद तक। अगर देश बदल सकते हो तो well and good, Europe, Canada, Japan, ऐसे कोई देशों में जा सकते हो तो वेल एंड गुड। नहीं तो राहु रेखा के पहले अगर इंडिया आ जाओ तो भी यहाँ पे भी असर होगा पर कम होगा। अब आप अपने लेवल पर निर्णय ले लो। हाँ, विदेश से धन प्राप्ति के योग जरूर है। अगर इंडिया भी आओ तो अपने जनस्थल से दूर काम करना, या जनस्थल पर काम करो तो दूर का काम करना, दो में से कोई भी ये निर्णय लेना, क्योंकि आपकी जो जीवन रेखा है वो चंद्र को टच कर रही है। चलिए मैं एनालिसिस करता हूँ, आपको बहुत कुछ समझ में आ जाएगा।
जब किसी व्यक्ति को सीधी या धनुषाकार रेखा हो तो व्यक्ति बहुत ज़्यादा समझदार होता है और जीवन में जो अपॉर्चुनिटी आती है उसे ग्रैब करके आगे बढ़ता है। ये स्क्वायरिश पाम है, व्यक्ति मेहनती होता है और मेहनत करके अपने जीवन को सफल बनाता है। फर्स्ट फैलेंज नुकीला है तो कार्य के प्रति जिद होती है। सेकंड फैलेंज भी अच्छा है, जहाँ लॉजिक की जरूरत है वहाँ लॉजिक यूज़ किया, जहाँ चुप रहने की जरूरत वहाँ चुप रहे। और अंगूठा मांसल भी है तो अपने हितों की रक्षा करने वाला व्यक्ति होता है। उंगलियाँ छोटी है तो हाथ के नीचे काम करने वालों की संख्या ज़्यादा रहती है। और दो उंगलियाँ ऐसे चिपक कर रहे अनजाने में, तो ऐसे लोगों को अपनी संपत्ति का प्रदर्शन करना भी अच्छा नहीं लगता। बाकी दोनों उंगलियां लगभग सेम ही है। वापस ये छोटी उंगली फर्स्ट फैलेंज तक तो पहुंच रही है, ये फर्स्ट फैलेंज तक तो पहुंच रही है जनरली। तो व्यक्ति डॉक्यूमेंटेशन, फाइलिंग, चीज़ों को संभाल कर रखना, याद शक्ति, मनी मैनेजमेंट और अकाउंट, इन सारी चीज़ों में व्यक्ति एक्सपर्ट होता है। और ये थोड़ी सी भी उंगली साइड में जाए तो ऐसे लोग कंप्लीट अलग सोच वाले होते हैं, चाहे वो राजनीतिक सब्जेक्ट हो, पारिवारिक हो, सामाजिक हो, हर वस्तु में इनके ओपिनियन अलग होते हैं। और बहुत बार तो ऐसी बातें बोल देते कि व्यक्ति आश्चर्यचकित होता है कि ऐसा इतना डिफरेंट कैसे सोच सकता है व्यक्ति। बुध पर्वत पर खड़ी लाइन है, बहुत सारी है, बिजनेस माइंडेड होंगे आप। अगर यही लाइन है, बुध पर्वत यहाँ से दबा ना होता तो अति सुंदरता मिलती थी आपको। अब बड़ी बड़ी लाइन है तो बुढ़ापे में भी इनकम व्यवस्थित रहेगी, कोई चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। बुध दबा हो तो व्यक्ति अपने मन की बात नहीं कर पाता, चाहे वो परिवार में बैठा हो या बिजनेस मीटिंग में बैठा हो, अब कार्य क्षेत्र की मीटिंग में अपने मन की बात नहीं कर पाता। ये चाहेंगे तो मैं उपाय दे दूंगा। और ये पार्ट उभार है, व्यक्ति को नाम के प्रति बहुत ज़्यादा जिज्ञासा होती है। छोटा भी काम करे तो इनका मन करता है मेरा नाम होना चाहिए। एक हल्की सी यस साइन यहाँ पर मुझे नज़र आ रही है इस जगह पर। ये व्यक्ति को फेम देती है। और छोटे मोटे स्क्वायर भी है। अब sarkari job है तो स्क्वायर तो व्यक्ति के जीवन में रहते ही है। अब इनकी साइनें देखने की कोशिश करते हैं।
स्क्वायर वाला अपनी आय से अधिक अच्छी तरह रहता है। आसपास के लोगों को लगता है इनके जीवन में तो सब कुछ बढ़िया है। एक यहाँ पर है, एक यहाँ बढ़िया सी साइन है, एक यहाँ पर भी है। साइनें देखकर तो लगता है आप बड़े ऑफिसर होंगे डिपार्टमेंट में। एक यहाँ पर है, एक यहाँ पर भी है, एक इस जगह पर भी है। ये जुपिटर की ओर जाने वाली रेखा व्यक्ति को चार लाभ कराती है। नहीं, पर ये तो बड़े बड़े लोग संपर्क में आने वाली रेखा है, ये वो वाली रेखा है। और ज़्यादातर sarkari job चाहे वर्ल्ड में कहीं पर भी हो, आपको कोई ना कोई एक रेखा जुपिटर की ओर जाती हुई दिखेगी। बाकी शनि पर्वत व्यवस्थित है, कोई प्रॉब्लम नहीं, एक्टिव रहता है व्यक्ति। जुपिटर माउंट भी बहुत अच्छा है, तो पारिवारिक और सांसारिक सुख व्यक्ति को अच्छा मिलता है, इज्जत भी अच्छी मिलती है इस तरह का अगर जुपिटर माउंट हो तो। चार लोग खड़े होकर जगह देते बैठने के लिए, इस तरह की इज्जत मिलती है। खाने के भी शौकीन होते हैं ये लोग, और थोड़ा सा शरीर में भी वजन रहता है। जब किसी व्यक्ति के हाथ में सीधी रेखा हो तो कभी नाम खराब नहीं होता। कोई बड़ा आर्थिक संकट भी आया हो तो किसको बता भी दिया तो वो भरोसा नहीं करता। तो ये एक सबसे बड़ा प्लस पॉइंट है आपके हाथ में। एक ट्रायंगल भी है, ये व्यक्ति को पॉलिटिकल लाभ और सरकारी लाभ करवाता है, जो आपके जीवन में सरकारी लाभ है ही है।
और आम लोगों से व्यक्ति संपन्न रहता है। एक लाइन, दो लाइन ये व्यक्ति को मल्टीपल इनकम के सोर्स देती है। एक जो यहाँ पर गुरु वलय भी बना, आप अगर ये रियलिटी होगी तो आप अति धार्मिक बनोगे जैसे जैसे उम्र बनेगी। रिटायरमेंट के बाद हिंदू होंगे तो मंदिर के आ में समय दोगे, मुस्लिम होंगे तो मस्जिद में दोगे, क्रिश्चियन होंगे तो चर्च में दोगे। रिटायरमेंट के बाद व्यक्ति धर्म स्थान पर अच्छा खासा समय देता है। पैसे वाला होता है तो कार्य चलाने वाला यानी फाइनेंशियल मैनेजमेंट देखने वाला व्यक्ति होता है, मंदिरों के कामकाज को देखता है। और आर्थिक रूप से कम रहा व्यक्ति तो सेवा वाला कार्य जो होते हैं मंदिरों में, मस्जिदों में या चर्चों में, वो काम हैंडल करता है। कितना भी पढ़ा लिखा हो, ये अगर साइन है गुरु वाला तो इस तरह की चीज़ें होती है। अंदरूनी मंगल काफ़ी उत्तम है तो शारीरिक ऊर्जा व्यवस्थित रहेगी। बाहरी मंगल उससे भी ज़्यादा अच्छा है। जब किसी से मिलोगे, एनर्जी के साथ मिलोगे, सामने वाला कंफर्टेबल फील करता है और संकट के समय व्यक्ति अपने लेवल पर संकट का सामना करता है। और ये खड़ी लाइन रही तो कोई केस भी हो जाए तो उनको विजय प्राप्त होता है। आपकी जीवन रेखा पूरी चंद्र पर्वत पर जा रही है। तो मैंने बताया वीडियो की शुरुआत में, अगर इंडिया आ भी गए तो जनस्थल से दूर काम करना है, या अगर जनस्थल पर काम कर रहे हो तो दूर का काम करना है। यहाँ पर एक ट्रायंगल है, एक ट्रायंगल यहाँ पर भी है। तो विदेश से धन प्राप्ति के योग तो भरपूर है। मैं तो कहूँगा आप देश बदल दो अगर मौका मिले तो, नहीं तो आगे राहु रेखा इससे भी बड़ी बड़ी है। ये ट्रायंगल व्यक्ति को कवि बनाता है या विदेश से धन प्राप्ति के योग बनाता है। और चंद्र पर्वत भी अति उत्तम है। तो ऐसे लोग अच्छे बार्गेनर होते हैं, अच्छे परचेसर होते हैं, पानी अच्छा लगता है, दूध से बनी वस्तु अच्छी लगती है, निर्णय शक्ति अच्छी होती है, नई नई चीज़ें करने का शौक होता है। शुक्र पर्वत भी व्यवस्थित है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अच्छे कपड़े पहनना, अच्छी तरह रहना, ये सारे लक्षण रहते हैं। हृदय रेखा यहाँ से चालू हो रही है और ये थोड़ी सी नीचे जा रही है। शुरुआती जीवन में आपको गुस्सा भी अति दिलाती होगी। और ये लाइन शनि पर्वत से निकल रही है तो पैसे की तरफ आपका झुकाव ज़्यादा रहता है, कामुक भावना।
और कभी कभी फिजिकल बनना है, यानी हाथ पर उठाना। और एक दो लाइनें नीचे जा रही, मित्रों को, सगे समुद्र को पैसा दोगे वो पैसा वापस नहीं आएगा। सेवाभावी लोग रहते हैं। माइंड एंड जुपिटर से निकल रही है तो अति उत्तम महत्वाकांक्षी व्यक्ति होता है और धीरे धीरे ये नीचे तरफ जा रही है। तो जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी धार्मिकता भी आएगी, थोड़े सपने बढ़ते जाएंगे, बाहर वालों के लिए उत्तम होंगे, घर में किसी एक व्यक्ति को ज़्यादा बोल बोल करोगे, उतनी भी झुक नहीं रही है कि बहुत ज़्यादा बोल बोल करोगे, पर थोड़े से लक्षण तो मिलेंगे आपको। अब आपकी राहु रेखा पर चलते, जीवन रेखा पर, ये एज 29 में इस लाइन ने आपकी शादी कराई और उसके पहले 3 साल पहले बहुत सारी राहु रेखाओं ने काटा था शादी के पहले, बहुत परेशान रहे होंगे आप, बहुत ज़्यादा। उसके बाद भी छोटी छोटी राहु रेखाएं थी जो आपको डिस्टर्ब की होगी और इसी पीरियड के आसपास, शादी के वाले पीरियड के आसपास एक डेढ़ साल में दो लोग गए होंगे, एक पहले गए होंगे और एक शादी के बाद गए होंगे, नियर एंड डियरर की डेथ। उसके बाद एक राहु रेखा आई 32-33 में, इसने आपको परेशान किया होगा। फिर उसके बाद एक और राहु रेखा आई थी, ये पीरियड होगा आपका लगभग साढ़े चौंतीस या पैंतीस के आसपास, और इस पीरियड के आसपास भी दो जन आपके जीवन से कम हुए होंगे, एक 33 के आसपास और एक 36 के आसपास। फिर उसके बाद ये अभी वर्तमान में अगर ये राहु रेखा होगी तो आप 40 के आसपास भी परेशान रहे होंगे, 39-40 के आसपास। फिर ये 42 में ये राहु रेखा है, फिर 44 में ये राहु रेखा है। अब आपका ऑफशूट देखिए, ये यहाँ से लेकर यहाँ है और इसको कोई मध्य से ये रेखाएं काट नहीं रही है, कोई भी रेखा मध्य से काट नहीं रही है। इस रेखा को भी मैं गिनूं तो ये भी कोई बहुत ज़्यादा मध्य दिख नहीं रहा। तो पुलिस केस के तो चांसेस मुझे कोई भी हालत में नहीं लग रहे। तो ये 42 की राहु रेखा है, ये 44 की है और ये आएगी राहु रेखा अगर गल्फ में रहे 44 और लगभग साढ़े तीन साल के आसपास 47 या 48 को बहुत बड़ी राहु रेखा काटेगी आपको। यहाँ गल्फ में रहे तो नानी याद दिला देगी ये आपको, इतनी बड़ी राहु रेखा है।
फिर उसके बाद 52 के आसपास से दो, तीन, चार और पाँच, 52, 53 से लेकर 58, 59 तक कंटिन्यू राहु रेखाएं चलेगी। ये मध्यम टाइप की है, जो अभी चल रही है उससे भी थोड़ी बड़ी है, तो ये भी आपको परेशान करेगी अगर अफ्रीका और गल्फ में रहे तो। इंडिया में रहे तो आप अभी जो पेन उठा रहे हो उसका, जैसे इंडिया में अगर 100% इफेक्ट आती है राहु रेखा की, तो गल्फ और अफ्रीका में वो 500 गुना होती है, इतनी इफेक्ट ज़्यादा रहती है। और यही कनाडा या यूरोप के ऊपर वाले पार्ट में या जापान, तो वहाँ पर आपको 15%, 25% का इफेक्ट देती है इंडिया के मुकाबले। अब ये तो मैंने माइनस पॉइंट बताया, उसके सामने आगे चलकर ऑफशूट भी भरपूर है, आपको कंटिन्यू है, तो खाली माइनस पॉइंट है ऐसा नहीं है आपके हाथ में। राहु रेखाएं भी आएगी और साथ में सफलता भी मिलने वाली है आपको साथ साथ में। और एक भी ऑफशूट को कोई मध्य से एक भी राहु रेखा काट नहीं रही है, तो ये दिमाग में से डर निकाल दिए दीजिए कि कोई केस होगा। धन रेखा पर एक बहुत बड़ा कट था 39 के आसपास, 38 39 में, इसने आपको हिला दिया होगा, अच्छा खासा लॉस गया होगा आपको। अभी वर्तमान में ऐसा कोई कट दिख नहीं रहा, आगे भी छोटे मोटे कट रहे तो उससे कोई खास फर्क नहीं पड़ता। अब आपकी धन रेखा को देखें, धन रेखा यहाँ तक तो बहुत ही एक्सपेंसिव थी। 36 के आसपास से आपकी धन रेखा बेहतर हुई, यहाँ इनकम बड़ी होगी। फिर छोटे कट भी लगते गए और एक ये बड़ा कट था 38 39 के आसपास, इसने आपको परेशान अच्छा खासा लॉस दिया होगा।
वर्तमान में आप यहाँ पर चल रहे हो, ऐसी कोई धन रेखा खराब नहीं है। हाँ, इतनी अच्छी भी धन रेखा नहीं है, पर इतनी खराब भी नहीं है, क्योंकि आपके हाथ में साइन है तो चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। और ऐसा कोई बहुत बड़ा कट भी कहीं दिख नहीं रहा है। ये कट है तो ये इन्वेस्टमेंट का फोर्टी सिक्स के आसपास। अप टू बुढ़ापे तक स्मूथ लाइन ही है, जैसी है वैसी की वैसी है। थोड़ा सा एक्सपेंसिव लाइफ रहेगी बस, इससे ज़्यादा कुछ माइनस पॉइंट मुझे दिख नहीं रहा है। बाकी आपने स्वास्थ्य का पूछा तो उसके लिए बहुत ज़्यादा अच्छी तरह से फ़ोटो चाहिए, उतना अच्छी तरह से इसमें पता नहीं चल रहा है। और मंगल अच्छा है तो ऐसे लोगों को स्वास्थ्य से डरने की आवश्यकता नहीं है। और ये फोर्क व्यक्ति को अपनी बातें अच्छी तरह से समझा पाता है। तो आशा रखता हूँ इनके सभी प्रश्नों के जवाब इनको मिल गए होंगे। और आप लोगों का पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।